Hey foodies, welcome back to my channel महकताज़ायका। गर्मियों का मौसम है, उसमें हमें ठंडा ठंडा नींबू पानी मिल जाए तो क्या बात है। और अभी जो हमारा करंट सिनारियो चल रहा है उसमें हमें विटामिन सी ज़रूर से लेना चाहिए। नींबू हमारी डेली डाइट में हमें ज़रूर से शामिल करना चाहिए, लेकिन हर टाइम हम नींबू पानी या मोहितो वगैरह नहीं बना सकते हैं। मैं आपके लिए एक ऐसा सॉल्यूशन लेकर आई हूँ, एक बार अगर आप इसे बना कर रख देंगे तो आप बहुत लंबे टाइम तक इससे शिकंजी बनाकर पी पाएंगे। इसके लिए देखिए मैंने क्या किया है, तीन बाउल शुगर लिया है मैंने, एक थाली में डाल लिया है। उसी बाउल के नाप से एक बाउल मैंने यहाँ नींबू का रस लिया है। नींबू के रस को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे, फिर इसे हम हिला देंगे। इसे ध्यान रखना है, हमें धूप में बिल्कुल नहीं सुखाना है, नहीं तो ये बिल्कुल सिरप बन जाएगा। तो हमें इसे पंखे के नीचे रखना है और बीच-बीच में हिलाते रहना है। ये देखिए एक दिन के बाद ही लगभग 24 आवर्स लगे थे, मैंने इसको खुला-खुला दो स्टील की प्लेट्स में डाल लिया था तो अच्छे से सूख गया है। अब इसका हम मिक्सर में पाउडर बना लेंगे। ये देखिए कितना वाइट पाउडर बना है इसका, कितना अच्छा पाउडर बना है। अब इसके लिए हम मसाला तैयार करते हैं। शिकंजी मसाला एक बार आप बना कर रख दीजिए तो आपकी रोज़ रोज़ की मेहनत की छुट्टी हो जाएगी। इससे शिकंजी का स्वाद भी बहुत ही लाजवाब आता है। इसका मेज़रमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप एक बार वहाँ से चेक कर लीजिएगा और अपना मसाला तैयार कर लीजिएगा। एक बार मसाला बनकर रख देंगे तो आपकी रोज़ रोज़ की मेहनत की भी छुट्टी हो जाएगी। इसे हमें कम आंच पर रोस्ट करना है जीरे को आयरन तवा पर। भुना हुआ जीरा बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, इससे शिकंजी का स्वाद बहुत ही लाजवाब आता है और इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी बहुत ज़्यादा हैं। जीरा डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत अच्छा कर देता है। यहाँ हमने ठंडा करके जीरा ले लिया है, भुना हुआ जीरा। इसमें हम काली मिर्च ऐड करेंगे। काली मिर्च के बाद हमें इसमें एक जो सॉल्ट ऐड करना है, वहाँ आप काला नमक ज़रूर से ऐड करें। काला नमक भी हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा है, तो इसको स्किप ना करें। और चाट मसाला ऐड किया है मैंने, चाट मसाले से शिकंजी का स्वाद बहुत ही बेहतर हो जाएगा, तो चाट मसाला भी आप डालें।
फिर हमने ये साबुत जीरा डाला है। पहले भुना हुआ जीरा डाला था और अब हमने साबुत जीरा डाला है। इन सबको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और आ, सिंपल सॉल्ट भी हमने इसमें ऐड किया है लास्ट में। इन सबको मिक्स करके हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए इसका फाइन पाउडर बन गया है। ये कोर्सरी ग्राइंड करना है हमको, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। ये देखिए हमारा शिकंजी पाउडर भी तैयार है और मसाला भी तैयार है। अब हम तैयार करते हैं अपनी शिकंजी। सेकंड्स में हमारी शिकंजी बन जाएगी। ये शिकंजी पाउडर मिलाया, कुछ पुदीना के लीव्स मिलाए, आइस मिलाया और इसमें चाहें तो लेमन स्लाइस भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास उस टाइम लेमन है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। ये ऊपर से हमने जो मसाला बनाया है वो ऐड किया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इस मसाले को आप बिल्कुल स्किप ना करें। ये देखिए कुछ ही सेकंड्स में हमारी शिकंजी या लेमोनेड बनकर तैयार है। तो आप एक बार बनाएं और पूरा साल इस शिकंजी पाउडर से शिकंजी बनाकर एंजॉय करें। आप जब भी सस्ते नींबू आए उन्हें लेकर पाउडर ज़रूर से बना लें। अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं तो आप इसका पिक्चर मेरे साथ ज़रूर से शेयर करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी शेयर कर सकते हैं अपनी बनाई हुई रेसिपी की पिक्चर, या फिर आप मुझे फेसबुक पे भी इनबॉक्स कर सकते हैं आपकी रेसिपी कैसी बनी।